नमस्कार दोस्तों, मैं विमलेश गौतम और आप देख रहे हैं ट्रिपल BBB Overseas. दोस्तों, अभी हमारे पास में पोलैंड की रिक्वायरमेंट्स, जो करंट रिक्वायरमेंट्स हैं, उनकी इंफॉर्मेशन मैं आपको शेयर करने वाला हूं। हमारे पास में जो रिक्वायरमेंट है, जिसमें से ड्राइवर की रिक्वायरमेंट है, काफ़ी अर्जेंट रिक्वायरमेंट है और जिसके लिए हमने इंटरव्यूज़ जो रखे हैं, वॉक इन इंटरव्यू, ये काफ़ी अर्जेंट रिक्वायरमेंट है ड्राइवर की, हैवी ड्राइवर रिक्वायरमेंट है। हैवी ड्राइवर प्रोफाइल में क्या होगा कि जो लोग मिस व्हीकल, जो बड़े वाले व्हील होते हैं, व्हीकल होते हैं ना, जिसमें सिक्स व्हील से ऊपर के जितने भी व्हीकल होते हैं, उनको अगर चलाने का Experience है और लाइसेंस है तो वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेलर हुआ, बड़े-बड़े ट्रक हुए, तो जो भी डंपर वगैरह हुए, जो बड़े-बड़े व्हीकल होते हैं ना, वो चलाने का Experience है, वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर किसी को गल्फ़ का Experience है तो डेफिनेटली उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा गल्फ़ Experience के लिए। जो भी गल्फ़ Experience कैंडिडेट्स होंगे ना और उनके पास में वहाँ का लाइसेंस है, वो उनके लिए प्लस पॉइंट का काम करेगा। पासपोर्ट की बात करें तो E C R, E C N R दोनों पासपोर्ट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन डज नॉट मैटर, कम क्वालिफिकेशन होगा तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ज़्यादा मीन्स ऑब्वियसली ज़्यादा क्वालिफिकेशन में तो कभी कोई परेशानी होती नहीं है। Driving License उनका मेन क्राइटेरिया है। डीएल होना चाहिए, हैवी डीएल होना चाहिए, ये फोर व्हीलर जो कार चलाने का लाइसेंस है वो नहीं, हैवी ड्राइविंग का लाइसेंस होना चाहिए, तो वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों ये रिक्वायरमेंट है, काफ़ी अर्जेंट रिक्वायरमेंट है, बीस लोगों की आवश्यकता है और अभी ये नंबर सभी फुलफिल नहीं हुए हैं, तो जो लोग भी इसमें इंटरेस्टेड हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी होगी पाँच हज़ार से लेकर छः हज़ार पॉलिश ज़्लॉटी, जो कि इंडियन करेंसी में लगभग पंचानवे हज़ार से लेकर एक लाख पाँच हज़ार रुपये के बीच में होती है लगभग। और इसमें जो ट्रिप अलाउंस मिलता है वो अलग से मिलेगा, एकोमोडेशन अलग से मिलेगा, ये फैसिलिटी रहेगी। और इसमें जो भी रिक्वायरमेंट्स है, अभी हमारे पास बीस लोगों की रिक्वायरमेंट है। प्रोसेसिंग की बात करेंगे तो जो लोग अभी अप्लाई करेंगे ट्वेंटी से पहले, उन लोगों का मार्च में फ्लाई होने के चांसेस हैं, क्योंकि फिफ्टीन तक जिन लोगों ने जो करेंगे ना उनका तो मार्च में होने ही वाला है, ऑलमोस्ट नाइन्टी नाइन परसेंट हो जाएगा, थोड़ा बहुत टाइम प्लस माइनस हो सकता है। जो बीस तक भी करेंगे ना उन लोगों का भी मार्च में हो सकता है। सो दोस्तों ये रिक्वायरमेंट अर्जेंट है, कंपनी की तरफ से ही हमारे पास इसकी रिक्वायरमेंट इस तरीके से आई कि जितना फास्ट करेंगे उतना ही फास्ट इसका प्रोसेस होगा। अभी प्रोसेस चल रहा है, वीज़ा निकल रहे हैं, अपॉइंटमेंट्स हो रहे हैं और फ्लाई भी हो रहे हैं, इसलिए अब उतनी बाधाएं नहीं आएंगी जितनी पहले आई थी। पहले काफ़ी चीज़ें लेट हुई थी, लेकिन अब लेट नहीं होने वाली हैं। और ख़ास तौर से जब कंपनी ने खुद ही प्रायोरिटी बेस कहा है तो। दूसरी रिक्वायरमेंट हमारे पास में जो अर्जेंट है अभी भी, इसमें हमें मशरूम हेल्पर की रिक्वायरमेंट है। मशरूम हेल्पर में रिक्वायरमेंट है जिसमें से जो क्राइटेरिया है, सिंपल क्राइटेरिया है। एक कोई भी कैंडिडेट जो फिट हो, मेडिकल फिट हो, फिजिकल फिट हो, और इसमें लाइक 20 साल से लेकर 40 साल के बीच में एज होना चाहिए। ड्राइवर की एज 20 साल से 38 साल के बीच में होना चाहिए और मशरूम हेल्पर की 20 साल से 40 साल के बीच में होना चाहिए। 40 का मतलब 40 पार नहीं होना चाहिए, 40 से कम होना चाहिए। मेल कैंडिडेट होना चाहिए और ऑब्वियसली दोनों प्रोफाइल में इंग्लिश, एवरेज इंग्लिश आना चाहिए, बोलना, समझना, सामने वाले को रिप्लाई करना, सामने वाला आपके पास समझ जाए, इतनी इंग्लिश होना चाहिए। सो ये दोनों रिक्वायरमेंट काफ़ी अर्जेंट है। मशरूम हेल्पर में हमें टेन लोगों की रिक्वायरमेंट्स, इसमें अभी कुछ प्रोफाइल्स पेंडिंग है और जो ड्राइवर्स है उसमें भी बीस लोगों की रिक्वायरमेंट है, उसमें भी कुछ वैकेंसीज अभी हैं। और इसके अलावा जो बाकी रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे कंस्ट्रक्शन हेल्पर की है, इलेक्ट्रीशियन की है, प्लम्बर की है, मैसन की है, स्कैफोल्डर की है, ये पांच ट्रेड हैं, पांच प्रोफाइल्स हैं। कंस्ट्रक्शन लेबर की रिक्वायरमेंट इसमें बीस लोगों की आवश्यकता है, इलेक्ट्रीशियन की इसमें टेन लोगों की आवश्यकता है, प्लम्बर टेन लोगों की आवश्यकता है, स्कैफोल्डर टेन लोगों की आवश्यकता है, मैसन भी हमें बीस लोगों की आवश्यकता है, टाइल्स मैसन, ब्रिक मैसन, जो भी मैसन होते हैं ऑल टाइप मैसन की रिक्वायरमेंट है। और इन सभी का क्राइटेरिया सिंपल रहेगा, सेम उनकी एज 20 साल से 40 साल के बीच में होना चाहिए, इंग्लिश आना चाहिए, medical fit, physical fit, passport में डेढ़ साल की वैलिडिटी होना चाहिए, जो कॉमन क्राइटेरिया वो रहना चाहिए। इसके अलावा हमारे पास में फैक्ट्री वर्कर की रिक्वायरमेंट है, जिसमें से इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस बनाने की जो प्रोडक्शन कंपनी है उसमें रहेगा, ऑटोमोबाइल के अंदर हो सकता है, अलग इसी टाइप के टेक्निकल फील्ड में जो काम रहता है वो फैक्ट्री वर्कर के रूप में काम करना होगा। तो फैक्ट्री वर्कर में हमारे पास में लगभग टोटल रिक्वायरमेंट है अभी छः लोगों की रिक्वायरमेंट है। सो दोस्तों, जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो लोग इन प्रोफाइल्स में अप्लाई कर सकते हैं। हमारे पास में अभी रिक्वायरमेंट चल रही है और अभी ये रिक्वायरमेंट में जो जितनी जल्दी अप्लाई करेगा ऑब्वियसली, क्योंकि नंबर्स बहुत ज़्यादा नहीं होते, लेकिन अभी चूँकि ट्रैवल प्लान लोगों का टिकट बुक करना थोड़ा मुश्किल हो रहा होगा क्योंकि फेस्टिवल के बाद टिकट्स नहीं मिलते हैं, इसलिए अभी आप इसमें जो प्लान कर सकते हैं आप 20 तारीख तक अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं सब कुछ, सभी इन्फॉर्मेशन हमने ऑलरेडी शेयर की है। क्राइटेरिया एक बार मैं सबका बता देता हूँ मैं आपको। कोई भी कैंडिडेट जिसके पास में डेढ़ साल की वैलिडिटी, मतलब 18 महीने की वैलिडिटी पासपोर्ट में होना चाहिए। एज लिमिट 20 साल से लेकर ड्राइवर के लिए 38 और बाकी प्रोफाइल्स के लिए 40 साल की एज होना चाहिए। और मेडिकली फिट होना चाहिए, लाइफ में कभी टीबी नहीं होना चाहिए, और पुलिस में अच्छा रिकॉर्ड होना चाहिए, पीसीसी निकल जाना चाहिए। बैंक बैलेंस मेंटेन करने की जो, जो भी क्राइटेरिया हमने बताया वो बैंक बैलेंस मेंटेन कर सकें। इंग्लिश ऐसी होना चाहिए कि बोल सकें, सामने वाला समझ सके और रिप्लाई कर सके। सामने वाला का मतलब कोई भी एक अच्छे इंग्लिश बोलने वाला बंदा आपकी बात को समझ जाए और उसकी बात आप समझ जाओ, इतना कम्युनिकेशन होना चाहिए। और जो भी इन, इन क्राइटेरिया में फिट होता है वो डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी कैंडिडेट, चाहे वो फ्रेशर हो या एक्सपीरियंस्ड हो, ईसीआर पासपोर्ट हो या ईसीएनआर पासपोर्ट हो, कोई भी कैंडिडेट क्वालिफिकेशन की अब बात करेंगे तो क्वालिफिकेशन में अगर कोई 10th पास है, 10th फेल है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो, जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो लोग हमारे ऑफिस में वॉक इन कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स पूरे कैरी करके आएँ। डॉक्यूमेंट्स में उनको पासपोर्ट कैरी करना है, अपना रिज्यूमे कैरी करना है, अगर पढ़ाई है एकेडमिक के सर्टिफिकेट, Marksheet Certificates वगैरह करने पड़ेंगे, और अगर ट्रेड की प्रोफाइल्स है तो ट्रेड सर्टिफिकेट और Experience Certificate ज़रूर लाना होगा। फ़ोटो लेके आएंगे, जो मैट फिनिश की फ़ोटो होती है वो लेके आएंगे। वैक्सीन, डबल डोज वैक्सीन हो जाना चाहिए, और ये जो कंप्लीट चीज़ें हैं ये सभी कंप्लीट होना चाहिए। इतने डॉक्यूमेंट्स लेके वो हमारे ऑफिस में विजिट कर सकते हैं। अगर उनका प्रोफाइल शॉर्टलिस्ट होता है, अगर वो इंटरेस्टेड होते हैं तो उनका एग्रीमेंट होके तुरंत प्रोसेस में हो जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसे लगा, पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।